अगस्त 2020 के मासिक राशिफल में चर्चा उस राशि की है जिनकी फ्लेक्सिबिलिटी और एक्सेप्टेबिलिटी पीक के ऊपर रहती है। कोई भी कार्य के अंदर बहुत समय लगा, सफलता नहीं मिल पाई तो बहुत ज़्यादा अफसोस नहीं रहता कन्या राशि के जातकों को। बहुत जल्दी परिवर्तनशीलता को स्वीकार कर देते हैं। युग जिस तरह से परिवर्तित होता है और कार्य क्षेत्र में किस तरह का नयापन आ रहा है उसको स्वीकार करके चलना और जो बुनियादी स्तर है उसको परिपक्वता के साथ में लेना, नएपन को अपने भीतर समाहित करके खुद के लिए गेनफुल अप्रोच को लेकर आना, इनकी एक विशेष प्रवृत्ति रहती है। तो यहाँ बुध प्रधान राशि के जातकों के लिए हम सबसे पहले ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन करेंगे और उसके बाद प्रत्येक क्षेत्रवार क्रम में जुड़ी हुई चर्चाएं। यहाँ आप देखेंगे कि चंद्रमा प्रतीकात्मक तौर पर राशि स्थान में ही विराजित करके दिखाए गए हैं। इनकी स्थितियों को परिवर्तित करके दिखाना संभव नहीं। तो वहीं चतुर्थ भाव में देवगुरु बृहस्पति पंच महापुरुष योगों में से एक योग हंस योग का निर्माण कर रहे हैं। बृहस्पति और केतु की जो युति संगत स्थितियां हैं वो ध्वज नामक योग का यहाँ पर निर्माण कर रही है। आप एक और पोजीशन देखेंगे कि बृहस्पति वक्री भी हैं। पंचम भाव में शनिदेव स्वराशि स्थान में विराजमान है। 29 सितंबर तक वक्री ही रहेंगे अपने राशि स्थान के भीतर। इनके 24 जनवरी 2020 के बाद से पंचम में आ जाने के बाद ढैया का अंतराल आपको हट चुका है। सप्तम भाव में मंगल की जो स्थितियां हैं वो 16 अगस्त तक चलेंगी और उसके बाद ये भी अष्टम में स्वराशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे। तो हम सप्तम और अष्टम में जो इनकी ये संचरण स्थितियां हैं इसको भी बहुत माइन्यूटली ऑब्जर्व करके चलने वाले रहेंगे। और आप देखते हैं कि नवम भाव के अधिपति जो स्वयं शुक्र हैं वो दशम भाव के भीतर पूरे एक महीने में 1 अगस्त से 31 अगस्त तक की मैं बात करता हूं, तो यहाँ दशम भाव में ही विराजमान रहने वाले रहेंगे। एक तरह से धन भाव और साथ ही साथ में भाग्य भाव का आधिपत्य दशम भाव के साथ में राहु की स्थितियों के साथ जुड़ा हुआ है। ये एक बात नोट करके चलने लायक रहेगी इस महीने में कि 23 सितंबर 2020 को जब राहु अपने राशि संचरण प्रवृत्तियों को परिवर्तित करने वाले हों, उसके पहले के इस समय अंतराल में इस बात पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता रहती है कि जब राहु ऐसी गति संचरण की अंतिम अवस्था में हो तो यहाँ कर्म भाव में विराजित होने की वजह से आपको कंफ्यूज करने वाली अप्रोच लेकर आ सकते हैं। जहां निर्णय की आवश्यकता नहीं थी वहां आप निर्णय लेने की ओर नहीं जाएं, ये जरूर ख्याल रखकर चलिएगा, जिससे कि एक स्पष्ट स्तर आपके लिए बना रहे। दशम की जब मैं वृहद चर्चा करूंगा तो इसको और ज्यादा क्लियर करके चलता चला जाऊंगा।
एकादश भाव में ये एक बड़ी ही रोचक स्थिति है। आप देखें कि राशि भाव के अधिपति और कर्म भाव के अधिपति शुरुआत के सत्रह दिनों में, यानी कि बुध जिनको आंतरिक शक्ति और मानसिक चेतना का आधिपत्य भी प्राप्त है, ये लाभ भाव में बुधादित्य बनाते हुए विराजमान रहेंगे। इसके बाद में सूर्यदेव 16 अगस्त के बाद द्वादश में प्रवेश कर जाएंगे। 17 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक आपको अनिद्रा संबंधी स्थितियां कामकाजी जीवन में थोड़ा बहुत परेशान कर सकती है। कैसे सावधान रहना है इसकी मैं एकादश और द्वादश के साथ में चर्चा रखूंगा। तो वहीं पर बुध भी 17 अगस्त को फिर से परिवर्तनशील होकर सिंह राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे। इस महीने दो ग्रह प्रमुख तौर के ऊपर स्वराशि स्थान में प्रवेश करेंगे, मंगल और साथ ही साथ में सूर्यदेव की स्थितियां। देव गुरु बृहस्पति और शनिदेव पहले से ही स्वराशि स्थान में चलायमान हैं। तो अब हम चर्चा करते हैं यहाँ राशि स्थान के साथ कि आपका ओवरऑल कॉन्फिडेंस और ओवरऑल पोजीशंस क्या कह रही है। आप देखें कि जब राशि भाव का आधिपत्य प्राप्त ग्रह एकादश में विराजमान हो तो आप जितना कॉन्फिडेंस दिखाकर चलेंगे उतना ही लाभ के सिरों को जोड़ते चले जाएंगे। जहां आपको जॉब में विश्वास है कि जो मैं कह रहा हूं और जो मैं कर रहा हूं वो अनुभव के आधार पर और इस ऑर्गेनाइजेशन को एक अच्छे लेवल पर ले जाने के बेस पर बहुत बेहतर निर्णय है, तो उसमें कहीं पर भी आप रुके नहीं, उससे आपको भी एक गेन मिल सकता है। व्यापारिक जीवन में भी इस महीने की शुरुआत में लिए गए निर्णय, 1 अगस्त से लेकर 17 अगस्त तक लिए गए निर्णय आपको बेनिफिट की ओर ही लेकर जाने वाले होंगे। कमीशनिंग संबंधी कामकाज, ब्रोकरेज संबंधी कामकाज और जो सीजनल बिजनेस की पोजीशंस होती है जहां इंस्टेंट फाइनेंशियल गेन कई बार निकलकर सामने आते हैं, ऐसी सारी ही प्रवृत्तियों में वृद्धि के पूर्णकालिक संकेत आपके लिए यहां नजर आएंगे। अगर आप जॉब से बिजनेस की ओर एक स्ट्रक्चर्ड प्रोसेस में शिफ्ट होना चाह रहे हैं और खुद को एक रिस्क कैलकुलेटिव अप्रोच की ओर लेकर चलना चाह रहे हैं कि आगे आने वाले इतने समय अंतराल में मैं शिफ्टिंग की ओर अग्रसर हो सकता हूं, उसकी शुरुआत भी इस माह के अंतराल में की जा सकती है। प्लानिंग करना और उसको एक इनिशियल एग्जीक्यूशन की तरफ लेकर आना भी आपके लिए अच्छी हद को निर्मित करेगा। अपनी आंतरिक शक्ति की पहचान करके आप यहाँ अगर गतिमान होते हैं, बेहतर निर्णय की ओर ही खुद को लेकर जाएंगे। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में जिस अनुभव की आवश्यकता होती है और उसके बाद में लंबे समय का जो लाभ निकल कर आता है, ये भी आपको एक नई प्रवृत्ति यहाँ दे रहा है। और पंचम में शनिदेव स्थायित्व भी देने वाले रहेंगे। कुल जमाजोड़ परिवर्तन के आधार पर आप अपनी एक्सेप्टेबिलिटी को और बढ़ाएं और उसका आपको एक तरह से लाभ मिलता चला जाएगा।
वहीं सेकंड हाउस की अगर मैं चर्चा करता हूं तो ये एक विशेष स्थिति है। धन भाव के जो आधिपत्य प्राप्त ग्रह हैं शुक्र, वो यहां दशम भाव के साथ में जुड़े रहेंगे। धन और कर्म का जब संयोग बनता है, आपने जो कर्म किया और उससे लाभ मिलता चला गया, व्यापारिक जीवन में इससे अच्छी स्थिति हो नहीं सकती। और वो भी आकस्मिक स्तर के ऊपर, कैलकुलेटिव बेस पर। कैलकुलेटिव बेस पर किस वजह से कि राशि भाव को सत्रह दिनों के लिए एक तरह से लाभ का संबंध मिला हुआ है और धन भाव द्रव्य भाव के अधिपति दशम भाव में रहेंगे। कहां इन्वेस्ट करना है, किस जगह रोटेशन की आवश्यकता है, किस तरह से रोटेशन को तीव्र करना है, व्यापार हो या फिर नौकरी पेशा जीवन, आपके लिए एक कैलकुलेटिव अप्रोच रहेगी। और वहीं निर्णायक मौके के ऊपर अपनी बात को रखना कम्युनिकेशन की श्रेष्ठता को निर्मित करता है। द्वितीय भाव जो कि वाणी के साथ में जुड़ा हुआ है, वाणी चाहे तो व्यक्ति को सिरमौर बना दे और वाणी चाहे तो सिरमौर बने व्यक्ति को बिल्कुल धरातल के ऊपर लेकर आ जाए। और जब वाणी का सहयोग हो और निर्णायक मौके के ऊपर आपके शब्द और आपकी सोच एक नए रिफ्लेक्शन के साथ में हो, तो फिर कर्म में और ज्यादा आधार आ पाता है। कुटुंबी जनों के साथ में किसी भी कार्य की आप शुरुआत करना चाहते हैं, मेरा निवेदन रहेगा कि इस महीने वहां से रुक कर रहिएगा, क्योंकि राहु और शुक्र की युति संगत स्थितियां साथ में चल रही है। व्यक्ति रिश्तों में रिएक्टिव हो जाता है और बहुत ज्यादा सिखाने का प्रयास करता है। जब आप कुटुंबी जनों के साथ व्यापार कर रहे हो, बहुत ज्यादा सिखाने का प्रयास करें तो रिश्तों में खटास की स्थितियां, व्यापारिक जीवन में कुछ न कह पाने की स्थितियां भी कहीं न कहीं परेशान करती है। उससे आपको बहुत ज्यादा संभल कर चलने की कोशिश करनी होगी। ये एक प्रमुख स्तर है। अन्यत्र क्षेत्र के भीतर आपके लिए व्यापार हो या नौकरी, फ्लो बना रहेगा, चिंतित होने की आवश्यकताएं नहीं है। तो वहीं थर्ड हाउस जो कि पराक्रम के साथ में जुड़ा होता है, आप देखिए कि पराक्रमेश की जो पोजीशन है, यानी कि मंगल की मैं प्रवृत्तियों की बात करता हूं, तो यहां दो रिफ्लेक्शन मेजर लेवल पर निकल के आ रहे हैं। एक तो नवम पंचम का संबंध है पराक्रम, और वो भी गृहस्थ जीवन के साथ में जुड़ा हुआ। गृहस्थ की प्रमोशन लंबे समय से अटकी हुई थी, उनके कामकाज में बाधाएं आ पा रही थी और आप उनको मोटिवेट कर रहे थे किंतु सॉल्यूशन नहीं निकल पा रहे थे। ये समय अंतराल शुरुआती स्तर के ऊपर जो एक से सोलह अगस्त तक का समय है, आपके सपोर्ट की वजह से उनके पास सॉल्यूशन भी रहेंगे, उनके कामकाजी जीवन में फेवर्ड अप्रोच भी बन सकती है। जो एक तरह से आपने उनको सहयोग का आधार दिया है, मोटिवेशन दिया है, वो रिफ्लेक्शंस के भीतर भी आएगा। और आपके कामकाजी जीवन के अंदर भी जो ये नवम पंचम शुरुआती स्तर के ऊपर बना रहेगा, वो साहस में वृद्धि करने वाला है, किंतु व्यापारिक साझेदारियों में बहुत ज्यादा संभल कर चलने की आवश्यकताएं होंगी। महत्वाकांक्षाओं को जग जाहिर करने से बचें। जब किसी एक सफलता के सिरे को जीवन में हम स्थापित कर चुके हों तब लोगों के सामने आकर ये जरूर बताएं कि ये हमने किया और हम अब पूरी ताकत के साथ इस ओर बढ़ रहे हैं। आपके सहयोग की अपेक्षा और आवश्यकता रहेगी, किंतु जब तक इनिशियल बेस प्रिपेयर नहीं कर दें तब तक अपने भीतर ही उन गणनाओं को आप लेकर चलने वाले रहें, ये ख्याल रखें। भाइयों के साथ व्यापार की शुरुआत करने से इस महीने बचें तो मित्रता में लंबे समय से जो संबंध चल रहे थे कोई भी खटास नहीं आए, ये आपको ख्याल रखना होगा। यहाँ पर प्रमोशन के सिरे जो कि कई बार लंबे समय से रुके हुए होते हैं, वहां आपके लिए एक आधार बन सकता है, संकेत मिल सकते हैं, इस प्रवृत्ति को मानकर चलिएगा। उसके बाद में जब पराक्रमेश अष्टम में रहेंगे तो आपके लिए हिडन प्रॉब्लम सामने निकल कर आ सकती है। वहां से डिस्टर्बेंसेस कहीं ना कहीं रुकावट और बाधा उत्पन्न कर सकते हैं। इस बात के बारे में आप बहुत ज्यादा विचारशील रहकर चलें और अपनी रिएक्टिव अप्रोच को थोड़ा सा थाम कर भी चलिएगा। अब चर्चा चतुर्थ भाव की। यहां आप देखिए कि हंस योग बना हुआ है, ध्वज योग बना हुआ है, केतु यहां उच्चस्थ स्थितियों में और इस राशि संचरण के अंतिम प्रवास काल के साथ में चल रहे हैं और वक्री होते हुए इसके बाद 23 सितंबर को परिवर्तित हो जाएंगे। तो आपके लिए भूमि संबंधित जो विवाद अटके हुए थे, किसी जमीन की खरीद फरोख्त के साथ में लंबे समय से कोई कार्य अटका हुआ था जहां पर आपको सक्सेस नहीं मिल पा रहा था, ये समय वहां सक्सेस लेकर आ सकता है। सर्विस इंडस्ट्री के साथ में जुड़ा हुआ कोई भी कार्य हो, फूड प्रोसेसिंग हो गया, अन्यत्र कोई भी एक स्तर हो गया, वहां पर भी आपके लिए संकेत बहुत अच्छे हैं, क्योंकि बृहस्पति और शुक्र का दृष्टि संबंध है। कामकाज में एक स्मार्ट वर्किंग अप्रोच बनी रहेगी। जो कार्य दो दिन में पूर्ण हो रहे थे, आपके प्रयासों से, आपके पूर्ववत की गई सोच के साथ में कार्य से वो एक तरह से डेढ़ दिन में या एक दिन में पूर्णता की ओर अग्रसर हो सकता है। ये एक बात रही। और आप ये भी ध्यान रखिएगा कि माता स्थान के साथ में मोह बढ़ेगा, वहां कोई भी कार्य की शुरुआत करना या अपनी स्थितियों को नौकरी के साथ में, घर परिवार के साथ में जोड़ने का प्रयास करना सफलता के सिरों को अंकित कर सकता है, क्योंकि घर परिवार से केतु बहुत ज्यादा लालायित करने वाले हो जाते हैं। ये भी स्पष्ट संकेत है। वाहन कोई भी खरीदना आप चाहते हैं तो इस महीने को खुद के लिए बेहतर मानकर चल सकते हैं और उसमें भी 17 अगस्त के बाद का समय ज्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है।
पंचम भाव में शनिदेव विराजमान। आप देखें कि भाषाविद संबंधी कोई भी कार्य के साथ में आप जुड़े हुए हैं, साइंस हो गया या कोई भी ऐसा टेक्निकल फील्ड हो गया जहां पर आप बहुत ज्यादा विचारशील होकर अपनी एजुकेशन की लाइफ में चल रहे थे, तो वहां एकाग्रता और ज्यादा बढ़ेगी। और एक तरह से अगर आपकी जॉब किसी ऐसे टेक्निकल फील्ड के साथ में जुड़ी हुई है जहां अपडेट होने की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है, कोई छोटा कोर्स आप करना चाहते हैं और उसकी शुरुआत इस महीने के अंतराल में ही करने के लिए आपने मानस बना रखा है, तो श्रेष्ठतम समय आपके लिए यहाँ पर रहेगा। आकस्मिक धन लाभ के क्षेत्र के अंदर एक स्थिरता का प्रवाह लगातार आपके लिए बना हुआ है। इसका अर्थ क्या है? जब भी व्यक्ति आकस्मिक धन लाभ की ओर जाता है तो ये समझता है कि आज जो कार्य किया उसका लाभ कल मिल जाए, आज इन्वेस्ट किया दो घंटे के भीतर मेरे सामने परिणाम आ जाए। तो ऐसी प्रवृत्तियों के साथ में शनिदेव लाभ तो देते हैं, किंतु इतना वो लाभ इंस्टेंट नहीं रहता। वहां पर वृद्धि एक स्ट्रक्चर्ड प्रोसेस में रहती है जो और ज्यादा स्थायित्व देने वाली हो जाती है। इस बात को गौर कीजिएगा। जिन भी महिलाओं ने कंसीव कर रखा है उनके लिए ये फ्रेम एक बेटर अप्रोच को लेकर आ रहा है। ज्यादा चिंतित होने की दरकार नहीं। और वहीं संतान पक्ष के साथ में जो स्थितियां लंबे समय से परेशान कर रही थी, वहां कम्युनिकेशन गैप और नहीं बढ़े, उन चिंताओं को हम सोच के साथ में और ज्यादा जगह देने वाले नहीं हो। इस बात को भी मन और मस्तिष्क में स्पष्ट करके चलिएगा। किंतु कम्युनिकेशन का कोई भी एरिया हो, वहां पर स्थायित्व और कामकाज में वृद्धि के संकेत स्पष्ट तौर के ऊपर रहेंगे। दो मित्र ग्रहों की वजह से मैं ये कह सकता हूं, जिनका द्वितीय और पंचम के साथ में संबंध है। आप देखेंगे द्वितीय जो शुक्र हैं दशम भाव के भीतर विराजित और छह आठ के संबंध के साथ में शनिदेव पंचम में विराजित, तो ज्ञान और वाणी का प्रवाह सम्यक स्तर के ऊपर बना हुआ है। वहीं सिक्स्थ हाउस, यहां ऋण भाव, रोग भाव और शत्रु भाव के अधिपति शनिदेव पंचम में स्वयं से द्वादश होकर विराजमान है। ऐसे स्तर के ऊपर सबसे पहले आप अगर कोई भी ऋण लेना चाहते हैं तो उसमें जो आपकी एक्सपेक्टेड पोजीशन थी उसको थोड़ा सा घटाकर चलिएगा। मान लीजिए व्यापार के अंदर आपने सोच रखा है कि इतने लैक्स का ऋण लेना है, तो उसको थोड़ा सा कम करके चलें आप, उसकी गणना को थोड़ा सा घटाकर चलें आप, जिससे कि व्यवस्थित तौर के ऊपर आप खुद पर बर्डन बढ़ाने वाले नहीं रहें। सोच में यथार्थ की स्थितियों को लेकर चलना आवश्यक रहेगा। और वहीं दूसरे स्तर के ऊपर यह भी ख्याल रखने की आवश्यकता रहेगी कि जो लंबे समय से आपको शत्रुवत स्थितियां परेशान कर रही थी, आपके अनुभव के आधार पर, ज्ञान के आधार पर, आपके कामकाज की क्षमताओं के आधार पर वो साइडलाइन होती चली जाएंगी। किंतु 17 से 31 अगस्त के मध्य कोई भी कमिटमेंट करने में सावधानी बरतने की आवश्यकताएं आपको रहेंगी। और नौकरी पेशा जीवन में बहुत ज़्यादा लोगों के ऊपर हावी होने से हमको बचना चाहिए, उनके साथ में एक सामंजस्य ज़रूर स्थापित करके हम चलने वाले रहें। ये एक प्रवृत्ति। तो वहीं सिक्स्थ हाउस के भीतर जो एक तरह से स्वास्थ्य संबंधी स्तर रहता है उसमें वायु जनित रोगों से आपको थोड़ा सा निजात मिल सकता है। मस्क्यूलर पेन में बढ़ोतरी नहीं हो, ये आप ध्यान रखिएगा। वाहन चलाते समय सावधानी तो एक बात रही, वो तो रखनी ही है, और इसके साथ ही साथ में कोई भी लंबी दूरी की यात्रा आपको करनी है तो ये ध्यान रखिएगा कि एक से दो लोग साथ में रहें, कहीं पर भी फिजिकल फटीग आपको सताने वाली नहीं रहे, उसकी संभावनाएं भी यहाँ पर दिखाई देती है। और भूमि संबंधित किसी भी कार्य में आप ऋण लेना चाहते हैं तो उस और भी गंतव्यशील हो सकते हैं। सेवेंथ हाउस में मंगल विराजमान है, तो सबसे पहले आप ये देखिएगा कि गृहस्थ जीवन में यहाँ मंगल आपको एग्रेसिव नेचर देने वाले नहीं हो। हम जब अपने कामकाज में बहुत अच्छे से संलग्न हो, उसको एक स्टेप बाय स्टेप के प्रोसेस के अंदर लेवल की तरफ लेकर जा रहे हों, जो कि बिल्कुल अपवर्ड ट्रेंड की तरफ है, तो गृहस्थ जीवन के साथ में सामंजस्य आवश्यक होता है, उनको समय देना आवश्यक होता है, जिससे कि कोई भी गफलत निकलकर सामने आने वाली नहीं रहे। ये तो एक बात है। और दूसरे स्तर आधार पर यह भी समझकर चलने का प्रयास हमको पूर्णकालिक तौर के ऊपर करना होगा कि जो व्यापारिक जीवन में तकनीक संबंधी कामकाज होते हैं वहां वृद्धि रहेगी। यांत्रिक विद्या के साथ में जुड़कर आप काफी कुछ अचीव करने की पोजीशंस के अंदर आ सकते हैं। और जो व्यापारिक साझेदारियों के अंदर आप किसी कमिटमेंट के साथ में थे, किंतु अब उस कमिटमेंट में खुद को ही बंधा हुआ पा रहे हैं और एक तरह से हमको नए लेवल की तरफ जाना है जहां थोड़ा सा सॉल्यूशन हो, बैठकर बातचीत की जा सकती है, जिसका समाधान आपके सामने मौजूद रहेगा। ये ध्यान रखिएगा, कर्मशीलता में दूर दूर तक भी कमी नहीं है। अष्टम भाव के साथ में एक प्रमुख प्रवृत्ति है, मंगल 16 अगस्त को अष्टम भाव के भीतर प्रवेश कर जाएंगे। तो जो रिसर्च और एनालिसिस संबंधी कामकाज होते हैं, अब देखिए आप कि सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक्स के अंदर ही रिसर्च और एनालिसिस के साथ में नहीं चलना होता। आप एक व्यापार के साथ में जुड़े हुए हैं, मार्केट में नया प्रोडक्ट आया है, उसकी एक्सेप्टेबिलिटी कैसे रहेगी उसके बारे में एक पूरा अध्ययन आपको करना है, तो वो भी एक एनालिसिस है। कैलकुलेशन के साथ में कैसे चलेंगे वो भी एक एनालिसिस है। वो तीव्रगामी स्तर 16 अगस्त के बाद आपके लिए बना रहता हुआ नजर आ रहा है, कोई भी डाउट दूर दूर तक भी नहीं है। और वहीं विदेश संबंधी जो तकनीक के साथ में जुड़े हुए कार्य होते हैं वहां वृद्धि के स्पष्ट मानक और संकेत आपके सम्मुख उपस्थित रहने वाले रहेंगे। जॉब की पोजीशंस को लेकर चिंतित और विचलित होने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि अपने ही राशि स्थान को मंगल प्रभाव देने वाले रहेंगे, जो कि पराक्रम के साथ में जुड़ा हुआ है। भाग्य भाव, भाग्येश की स्थितियां योग कारक स्तर का निर्माण कर रही हैं और नवमेश शुक्र स्वयं यहां दशम भाव के भीतर जब विराजित रहेंगे तो आपके लिए स्मार्ट वर्किंग अप्रोच के साथ में ही जो एक सबसे बड़ा स्तर लेकर आ रहे हैं उसमें यह भी प्रवाह है कि आप अगर फैशन टेक्नोलॉजी संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में, टेक्सटाइल संबंधी किसी भी कार्य क्षेत्र के साथ में जुड़ाव रखते हैं, उसमें नयापन लेकर आना चाहते हैं, जा सकते हैं उस और आपकी जो प्रबंधन संबंधी स्थितियां रहती है उसमें भी अटमोस्ट कॉन्फिडेंट अप्रोच बनी रहेगी। किंतु ये ध्यान रखिएगा कि जिस आध्यात्मिकता के प्रवाह के साथ में आप बढ़ रहे थे, शुक्र उसमें कमी लेकर आ सकते हैं। मटेरियलिस्टिक लग्जरी और उसकी तरफ जो एक इंक्लिनेशन रहता है वो परेशान कर सकता है। किंतु आपने जो अभी तक अपने कार्य क्षेत्र में नाम हासिल किया है उसको लेकर बहुत ज्यादा आपको ध्यान रखने की आवश्यकताएं रहेंगी। कई बार शुक्र और राहु की युति संगत स्थितियां उसके अंदर सेंध लगाने वाली होती है और नाम को एक निचले स्तर की तरफ लेकर आने वाली होती है, उससे सावधान रहना होगा। अन्यत्र स्तर बेहतर है और वहीं पर उच्च शिक्षा के अंदर कुछ डिस्ट्रैक्शंस सामने आ सकते हैं। दशम भाव में यहां आप देखिए कि जाते हुई स्थितियों के साथ में राहु विराजमान है। उच्चस्थ स्थितियों से फिर वृषभ की तरफ आ जाएंगे। ये एक पोजीशन में रेट्रोग्रेटिव चेंज इनके लिए रहेगा। 23 सितंबर की तारीख है। आप अपनी आजीविका को लेकर कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेना चाहते हैं उसमें बहुत ज्यादा स्पष्टता हो तभी उस ओर बढ़िएगा। पिता के साथ कामकाज में आप संलग्न हैं, उनको राय दे रहे हैं और आपकी हर एक राय मानी जाती है, तो यहाँ ये ध्यान रखें कि हम एक जिम्मेदारी के साथ में राय दें, बिल्कुल औचक रूप से कोई भी बात सामने नहीं रखें, क्योंकि आपकी खुद की पोजीशन एक रिएक्टिव अप्रोच में चल रही है। और वहीं पर व्यापारिक जीवन के अंदर हम एक प्रेजेंटेबल अप्रोच के साथ में तो चलें, किंतु लोगों के ऊपर उस प्रेजेंटेबल अप्रोच में हावी बिल्कुल भी नहीं हो, इस बात को खुद के लिए ज़रूर नोट करके हमको चलना चाहिए। तो एक बेहतर प्रवृत्ति यहाँ आपके लिए बनी रहेगी। एकादश भाव में सूर्य और बुध का बुधादित्य योग है। सर्वांगीण लाभ में वृद्धि रहेगी। आकस्मिक धन लाभ का स्तर एक रहा, फाइनेंशियल गेन एक रहा, आपकी जो सोशल एक्सेप्टेबिलिटी है वो एक तरफ रही, किंतु हर एक स्तर के ऊपर संतोष का स्थापित होना भी एक प्रमुख माध्यम है और ये योग आपके लिए उसी आनंद और संतोष के प्रवाह को लेकर आने वाला रहेगा। शेयर मार्केट संबंधी निवेश लंबे समय के लिए किए जाते हैं तो बेहतर। व्यापार पक्ष में संतान पक्ष को जोड़ना भी व्यापारिक लाभ की प्रवृत्तियों को बढ़ाने वाला यहाँ पर होगा। अस्थि जनित विकारों का थोड़ा सा ख्याल रखकर चलें, क्योंकि एकादश में शुरुआत के 16 दिनों के लिए सूर्यदेव विराजमान।
द्वादश में जब स्वराशि स्थान में सूर्यदेव आ जाते हैं तो एक तो सबसे पहले व्यक्ति को अनिद्रा जनित रोग देते हैं। इसका अर्थ क्या है? आप देखें कि कामकाजी जीवन में इतनी थकान हो गई कि निद्रा गायब हो गई। आप देखें कि कोई ऐसी चिंता आकस्मिक तौर के ऊपर आई कि नींद गायब हो गई। इसको दूर हटाने के लिए निरंतर आप सूर्य उपासना करते चले जाइएगा और जो रुचि के कार्य हैं उस ओर लगे रहिएगा। आदित्य हृदयम करना भी अति आवश्यक रहेगा आपके लिए। और वहीं बुध जब द्वादश के साथ में जुड़ाव रखने वाले हो जाएंगे 17 अगस्त के बाद, तो जो विदेश संबंधी वाणिज्य के साथ में जुड़े हुए कामकाज होते हैं, आपका अटका हुआ कोई भी रुपया पैसा था उसमें क्लैरिटी की पोजीशंस रहेगी। किंतु कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में एक मेजर रिलीफ 17 से 31 अगस्त के मध्य मिलने का एक संभावित स्तर बन सकता है, जिसको भी अपने जीवन में आप जरूर जगह देकर चलें। तो ये था कन्या राशि के बुध प्रधान राशि के जातकों के लिए अगस्त 2020 का मासिक राशिफल। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ समय दर समय हाजिर होते रहेंगे। आभार और कोटिशः धन्यवाद।